यह है दोस्तो वी 20 प्रो का बॉक्स और आप देख सकते हैं सामने वी 20 प्रो बॉक्स लिखा हुआ है 5G फोन है आप साइड में देख सकते हैं आप ही पैजिंग है वी 20 प्रो की और पीछे की तरफ इसकी बागी के डिटेल्स लिखी हुई है जैसे क्या-क्या सपोर्ट करता है और इसका डिस्प्ले क्या-क्या यह सबी चीजे जो है पीछे की तरफ लिखी हुई है साथ में इसके 20 वगेरा यह सब भी मेंशन किया गया है तो क्या करना है चलिए बिना किसी देरिके इस प्यारे से फोन को अन्बॉक्स कर लेते हो और देख लेते हैं कि अंदर हमको क्या क्या मिल जाता है चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं लेकिन उससे पहले मेरा एक सवाल है सवाल की क्या बता सकते हैं यह फोन मेड इन इंडिया है या फिर मेड इन चायना है कमेंट बॉक्स में लिकर मुझे कमेंट जरूर करिएगा और यह 8GB RAM और 108GB Storage के साथ में आता ह तो चलिए फटाफट इसको उन्बॉक्स कर लेते हैं प्लास्टिक इसका कट करते हैं और यहां प्लास्टिक ओपन करने के बाद यहां पर आपको मिल जाता है कुछ इसके Papers और SIM Injector Tray आपको मिलती है साथ में आपको मिल जाता है एक C-type Cable जो आपको Fast Charging करने में बहुत ज कुछ मिलता है जैसे आपका एक Silicon cover मिलता है जो आपके phone को protect करता है किसी भी तरह से और सबसे special यहां आपको earphone और earphone के साथ में आपको उसका jack भी मिल जाता है जो कि आप हमेशा aftermarket ही खरीते हैं यहां नीचे की तरफ आपको मिल जाता है इसका charging port साथ में है grill स्पीकर की grill और और mic आपको right and side और यहां पर आपको sim tray भी मिल जाती है जो कि dual sim tray है और weight है इसका 170 gram जो को बिलकुल भी भारी नहीं लगता है बिलकुल normal सा phone आपको लगेगा हाथ में उससे अलग बात करें तो दोस्तों यहां पर आपको gorilla glass 5 की protection मिल जाती है और अगर आप इसको sunlight में देखत इसका volume rocker button भी आपको यहां पर मिल जाता है और इसकी display तो कहने ही क्या क्योंकि इसकी maximum brightness है 600 nets और वहीं पर यह HDR10 को support करता है और 410 ppi के साथ में यह phone और भी better display बना देता है तो दोस्तों यहां पर आपके पास में एक better display के साथ में एक better phone आप कह सकते हैं वहीं दोस्तों बात enhance कर देता है वहीं game खेलते वक्त अगर आप चाहते हैं कि इसकी brightness sunlight या room light में up and down ना हो तो आप इसकी brightness को lock भी कर सकते हैं जो कि एक better experience आपको gaming में दे देता है और इसके साथ में यहां पर आपको vapor chamber liquid cooling का option भी मिलता है option क्या मिलता है दोस्तों इस phone के अंदर दिया गया है जो क unnecessary आपके phone को गरम नहीं होने देता और आप काफी लंबे time तक इसमें gaming कर सकते हैं दोस्तों यहां पर कुछ photos के sample भी आपको दिखाए गये हैं जहां पर आप देख सकते हैं कि इसके primary camera 64 megapixel से photos कैसे हैं वहीं ultra wide angle 8 megapixel का भी हमने use किया और उससा लग एक camera यानि कि 2 megapixel का micro camera भी इ हमने इसके कुछ quality test भी की हैं जैसे इसको band करके हम देख लेते हैं एक बार कि अगर हम इस phone को band करते हैं तो क्या यह band हो जाता है या नहीं होता है और अगर होता है तो उसका क्या प्रभाव phone पर पड़ता है वह चालू होता है नहीं चुला तो पूरा दम लगा कर हमने इसको band करने की जो है कोशिश की थी और band test में कुछ ना कुछ आप देखेंगे तो इसका display जो है वो मुड़ चुका है मुड़ने के बाद में जायसी बात है कुछ ना कुछ तो definitely इसमें damage होगा तो हम एक बार देख लेते हैं क्या damage हो आई तो shit यार यहाँ पर इसका जो है ग्लास देख सकते हैं उसे अलग कुछ water test भी हमने किये हमने इस phone को तकरीबन 1 minute 37 second के आसपास तक पानी में रखा और उसके बाद जब हमने इसको पानी को निकाला और देखा कि भी phone चलता है क्या नहीं चलता तो दोस्तों यहाँ पर पानी से phone निकालने के बाद में जब हमने इसको चेक किया तो दोस्तों surprisingly phone तो ओके था लेकिन बहुत सारा पानी जो है इसके jacks में भर गया था इसके जो charging ports होता है वहाँ और जहाँ पर इसका mic का port होता है वहाँ पर भी पानी भर गया तो बहुत पानी हमने या निकाला लेकिन जब phone को साफ करने के बाद में हमने phone को on किया इसको phone को काफी देर तक scratch किया है लेकिन यहाँ पर भी हमें जो shocking results हैं डिस्प्ले तूटने से अलग निशान पढ़ने वाला कोई भी इस phone के साथ में नहीं है लेकिन आप उपर से नीचे फैक्ते हैं तो वहाँ पर इसकी quality कैसी है पहले आप ये वीडियो देख लीजे पता उट गया है उसके अलग भी हम जब इसको दुबारा से गिराया है हमने बहुत देर तक और तीन चार बार गिराया है मलब दो तीन बार चार बार जब हमने इस phone को गिराया है तो पहतरीन तरीके से इसका display जो है और इसका जो back है मलड़ है लेकिन पीछे का glass अगर gorilla glass होता तो बहतर था पीछे के glass की तो इसके धजिया ओड़ जाती है दोस्तों आपके सामने है फिलाल इसका glass कैसा हो चुका है आप देख सकते है अपनी screen पर तो बस चोटी सी problem है otherwise तो phone is perfectly fine हा दोस्तों जरूर 8GB और 128GB RAM के साथ आपको फोन मिल जाता है और उमीद करूंगा वीडियो प जरूर करेंगे तैने बाद